Good morning listeners, आज हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर आए हैं। इंपॉर्टेंट है क्या? तो आज हमें सीखना है कि बुक को पढ़ा कैसे जाए। हमें हमारा जो ओपिनियन है बुक पढ़ने के बारे में, हो सके आपके ओपिनियन से मैच कर जाए, या फिर आपका जो ओपिनियन है हो सके वो सही हो, हम गलत हैं, या आप ही सही, हम सही हो सकते हैं, आप गलत हो सकते हो। तो मैटर क्या है, आप कैसे पढ़ते हो बुक वो तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन बुक पढ़ने का एक जो तरीका होना चाहिए, स्पेशली हम पैराग्राफ रीडिंग की बात कर रहे हैं, जो पढ़ने का एक तरीका होना चाहिए वो ज़रूरी है। जैसे पहले इसको पढ़ने से पहले एक बात हम बता देते हैं, हम नाइन और टेंथ में एक वर्ड बताते हैं लिटरेट। लिटरेट मतलब होता है शिक्षित। अब किसे लिटरेट कहेंगे? तो वहाँ पे हमने डिफाइन भी किया कि हर वो व्यक्ति जिनका उम्र सात साल से ऊपर हो और जो पढ़ने लिखने और पढ़ने लिखने में सक्षम हो, उसे हम लिटरेट कहते हैं। जो व्यक्ति पढ़ लिख सकता है वो शिक्षित है। तो अगर आप नाइन में हो, अगर आप टेन में हो, एट में हो, या फिर अब अपर फाइव या सिक्स सेवन में भी हो, तो इसका मतलब आप लिटरेट हो, आपको पढ़ना और लिखना तो बिल्कुल आता है। अब सवाल ये है कि क्या हंड्रेड परसेंट जब आप पढ़ते हो किसी पैराग्राफ को स्पेशली इन इंग्लिश में, तो क्या समझ में आता है? तो पहला क्वेश्चन मार्क यही बन जाता है कि हमें चीज़ें समझ में क्यों नहीं आती है, हम पढ़ते जाते हैं तो हमारे साथ समस्या क्या होती है। तो पहले उन समस्याओं को ध्यान में रखते हैं और उसके बाद उसके सॉल्यूशंस पे अभी वर्क करेंगे। तो समस्या नंबर वन, सपोज that आपके सामने कोई पैराग्राफ हो, ठीक है, चलो पैराग्राफ हम पढ़ ही देते हैं, आपकी स्क्रीन पे वो पैराग्राफ ला भी दे रहे हैं। तो let's start. The list of 84 rules given here are excerpts from the book Mazha Pravas, written by Vishnu Bhatt Godse, a Brahman from a village in Maharashtra. He and his uncle had set out to attend a yag being organized in Mathura. Vishnu Bhatt writes that they met some sepoys on the way who told them that they should not proceed on the journey because a massive upheaval was going to break out in 3 days. The sepoys said the English were determined to wipe out the religions of the Hindus and Muslims. They had made a list of 84 rules and announced this in a gathering of all big kings and princes in Calcutta. They said that the kings refused to accept these rules and warned the English of dire consequences and massive upheaval if these are implemented, that the kings of all returned to their capitals in great anger. All the big people began making plans. A date was fixed for the war of religion and the secret plan had been circulated from the cantonment in Meerut by letters sent to different cantonments.
तो ये पैराग्राफ हमने आपके सामने पढ़ा, आप भी साथ में देख ही रहे होंगे या सुन रहे होंगे, तो समझ में आया। जनरली बुक भी पढ़ते हैं तो यही करते हैं हम, बोल के पहला तो पढ़ते हैं बट समझ में नहीं आता है। हाँ, ओवरव्यू आ जाता है, thirty percent twenty five percent समझ में आ जाता है, उतना से काम नहीं चलेगा। हम क्या करते हैं, डिपेंड हो जाते हैं टीचर पे, टीचर पढ़ा देगा ना, समझ लेंगे उससे। क्यों? अगर नाइन्टी परसेंट खुद ही समझ ले और दस परसेंट टीचर कर दे हेल्प तो कितना अच्छा होगा, चीज़ें मेमोराइज हो जाएगी अच्छी तरीके से। तो चलो इस पैराग्राफ को पढ़ रहे थे तो समस्या क्या होता है आपको पढ़ने में, हम वो बता रहे हैं। आपके सामने पहला समस्या प्रोनाउंसिएशन का, आप उच्चारण ही नहीं कर पाते हो। जैसा कि हमने पहले वाला लाइन में हम भी हेजिटेट किए, आपको दिखा रहे थे कि कैसे हेजिटेट करते हैं बच्चे। तो प्रोनाउंसिएशन का सबसे फर्स्ट प्रॉब्लम होता है प्रोनाउंसिएशन, हम उच्चारण ही सही से नहीं कर पाते हैं। दूसरा रिदम का, कहाँ पे स्टॉप पे बोलना चाहिए, कहाँ पे स्पीड बोलना चाहिए, कहाँ रिदम हाई और कहाँ स्लो करना चाहिए, ये भी प्रॉब्लम्स होता है। और तीसरा तो सबसे भयंकर प्रॉब्लम्स होता है मीनिंग्स का, वर्ड्स मीनिंग्स का। यानी कुल मिलाकर के इन तीनों प्रॉब्लम्स को सॉर्ट किया जा सकता है सिर्फ एक सॉल्यूशन से, वर्ड पावर। वर्ड पावर को इनकरेज करोगे तो क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक ये समस्याएं सुलझ जाएंगी। अब सवाल ये है कि पूरे पैराग्राफ को समझने में अगला यानी चौथा प्रॉब्लम्स क्या है। चौथा प्रॉब्लम्स है कि हम जब किताबों को पढ़ते रहते हैं, किसी भी पैराग्राफ को पढ़ते हैं तो एक लाइन पढ़ते हैं, दो लाइन पढ़ते हैं, तीन सेंटेंस पढ़ते जाते हैं, और हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो हमें डाइवर्ट करता है। सेंटेंस का अर्थ समझते के साथ वो किसी चीज़ को विजुअलाइज करवाता है, किसी को मेमोराइज करवा देता है, और हमारा माइंड थोड़ी देर के लिए पाँच सेकेंड या दस सेकेंड के लिए उस घटना के बारे में याद करता है, और नतीजा वो लाइन लग रहा है कि हम पढ़ रहे हैं, ये भी लग रहा है कि हमारा हम सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन वास्तविकता ये होती है कि वो हमें समझ में नहीं आती। और ये सबसे डेंजरस प्रॉब्लम ये सबके साथ होता है, आपके साथ भी होता है, मेरे साथ भी होता है। लेकिन हमें पता है कि जैसे वो डाइवर्ट होता है हम स्टॉप कर देते हैं रीडिंग करना, आप करते रह जाते हो। तो ये इस पे ज़्यादा आपको नोटिस करना, वर्ड्स पावर तो आप सुधार लोगे थोड़ा सा हार्ड वर्क करके, और दूसरा जैसे ही आपका सबकॉन्शियस माइंड डाइवर्ट करे आपको, आप स्टॉप कर जाओ, पहले उसको कंट्रोल करके यहाँ लाओ, नहीं पहले पैराग्राफ पढ़ना है, समझना है, तब आगे करना है। तो ये आपका दूसरा प्रॉब्लम्स होगा डाइवर्सन का। अब तीसरा, इसको ये जो प्रॉब्लम्स है तीसरा क्या है, हमने फर्स्ट सेंटेंस पढ़ा, जो भी सेंटेंस है हमने पहला सेंटेंस पढ़ा, और पहला सेंटेंस पढ़ने के बाद जब हमको वो समझ में भी नहीं आ रहा है, उसमें एक दो वर्ड है जो ऐसा हम नहीं समझ पा रहे हैं या पूरा अर्थ ही नहीं समझ पा रहे, फिर भी अगले सेंटेंस पे चले गए। मतलब खुद के साथ हम बेईमानी करते हैं, धोखेबाजी, डिसऑनेस्टी वाला काम। हमें जब पहला सेंटेंस समझ में ही नहीं आ रहा है तो दूसरे पे क्या करने जाए हम, तो सबसे गोल्डन रूल है पैराग्राफ को समझने का कि जब तक आपको फर्स्ट लाइन, फर्स्ट सेंटेंस ना समझ में आ जाए, दूसरा सेंटेंस पे मत जाओ, और जब तक आपको फर्स्ट पैराग्राफ ना समझ में आए दूसरे पैराग्राफ पे ना जाओ। समझना है, एक एक लाइन को समझने का प्रयास करना है। तो समझने के लिए आपको इन सारी समस्याओं को पार करना होगा, ऑटोमेटिक किताबें समझ में आने लगेगी। जैसे सपोज that फिर से हम सेम पैराग्राफ को रिपीट करते हैं और सेंटेंस वाइज हम आपको समझाते हैं। The list of 84 rules, तो पहले इसका 84 रूल्स का एक list. Given here are excerpts from the book Majha Pravas written by Vishnu Bhat Godse, a Brahman from a village in Maharashtra. देखो फुल स्टॉप है यहाँ पे, सेंटेंस समाप्त हो गया। तो यहाँ पे क्या है, एक मतलब एक्सर्प्ट्स दिया हुआ है, या कह सकते हो उसको क्या, छंद छांट करके बाहर किया गया है एक बुक से। बुक का नाम है माझा प्रवास, जिसे लिखा किसने, विष्णु भट्ट गोडसे, एक ब्राह्मण है महाराष्ट्र के किसी गांव से। तो देखो ये सेंटेंस हमें हिंदी करना भी आ गया, हमें इसे समझ लिए, तभी हम अगले पे जाएंगे। आपका क्या होगा, एक्सर्प्ट्स में फंस सकते हो आप, बाकी तो नॉर्मल है, समझ जाओगे आप। He and his uncle had set out to attend a yagya being organised in Mathura. वो और उसके चाचा क्या कर रहे हैं, एक यज्ञ को ज्वाइन करने जा रहे हैं जो मथुरा में ऑर्गेनाइज किया गया है। तो ये क्या देखो, हम दो सेंटेंस पढ़े, हमें दोनों सेंटेंस समझ में आ गया, लेकिन मेरे जगह के पे अगर आप हो तो आप आगे का लाइन पढ़ के देखो, शायद आपको समझ में ना आए। तो आपको नहीं समझ में आएगा तो यही तीन चार प्रॉब्लम्स होगा। पहला प्रॉब्लम्स होगा वर्ड्स मीनिंग का, यानी वर्ड पावर को बढ़ाइए। दूसरा, जब तक पहला सेंटेंस ना समझ में आए दूसरा नहीं जाना। और सबसे खास, आपका अगर माइंड डाइवर्ट होता है सेंटेंस पैराग्राफ को पढ़ते हुए तो आप तुरंत स्टॉप करो, मत पढ़ो आगे, नहीं समझ में आएगा। हम इतना लिखित कह सकते हैं कि कोई भी बच्चा, कोई भी व्यक्ति लगातार एक घंटा किसी बुक को नहीं पढ़ सकता, उसका माइंड भगाएगा उसको इधर से उधर, और फिर भी पढ़ते रहते हैं लोग। यही वजह है कि उनका इंटेलिजेंसी कम हो जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉलेज था आपके लिए कि आपको बुक पढ़ना कैसे चाहिए। थोड़ा सा अगर आप पढ़ने में अगर इस लेवल के ना हो, नहीं समझ में आ रहा आपको प्रॉब्लम, तब भी आप पढ़ते जा रहे हो, तो हम कहेंगे आप हार्ड वर्क करो। एक से 24 वन डेज के लिए कहा जाता है, 21 दिन तक अगर किसी काम को हम कर लेते हैं तो 22वां दिन वो हमारा आदत बन जाता है। तो गुड हैबिट लगाते हैं और क्या, 21 दिन तक क्या करते हैं, हर लाइन को ईमानदारी से पढ़ते हैं, जहां मीनिंग मिलेगा अंडरलाइन करेंगे, लिखेंगे नहीं कॉपी में, चलो अंडरलाइन करेंगे, उसका मीनिंग्स वहीं लिख लेंगे, फिर समझने का प्रयास करेंगे। तो बहुत ही स्लो हो जाएगा आपका स्पीड, बहुत ज़्यादा स्लो। लेकिन 22वां दिन हम गारंटी दे सकते हैं कि आपका स्पीड वापस धीरे-धीरे आने लगेगा और आपको पढ़ने, पढ़ने के बाद समझ में भी आने लगेगा। 80-90% समस्याओं को बुक में आप खुद ही सॉल्व कर लोगे और 20% आपका टीचर आपको समझने में हेल्प कर देगा। तो I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे, आप फॉलो भी करने का प्रयास करेंगे। और आज पहली बार हम अपने वीडियो में पहली बार आप लोगों से बोल रहे हैं कि please subscribe my channel and share it. That's all.